नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम साथियों। दोस्तों, उत्तर प्रदेश पुलिस में कांस्टेबल की जो भर्ती आने वाली है, इसके संबंध में कि कब तक आएगी सबसे ज़्यादा यही पूछा जा रहा है। वैसे तो ये भर्ती साल 2021 से लगातार आ रही है और साल 2022 में जनवरी में इसके लिए कंपनी के लिए जो टेंडर की प्रक्रिया है वो भी शुरू कर दी गई थी, लेकिन पूरा जो साल है वो सरकार ने बिता दिया। उस दौरान साल 2022 जनवरी में इसके लिए टेंडर की प्रक्रिया इसलिए शुरू की गई थी क्योंकि उस समय विधानसभा का चुनाव उत्तर प्रदेश सरकार को लड़ना था। एक पंथ दो काज, ये हिंदी में बहुत अच्छी कहावत है, यानी कि एक भर्ती से ये जो लोग हैं वो दो चुनावों को निशाना बनाना चाह रहे हैं। पहला इन लोगों ने विधानसभा का जीत लिया, अब इसी के बेस पे ये लोग लोकसभा 2024 का जो चुनाव है वो लड़ना चाह रहे हैं। कहने का मतलब देखिए, कोई भी भर्ती निकाली जाती है तो वो एक साथ कंप्लीट नहीं हो जाती है। भर्ती पूरी होने में लगभग एक से डेढ़ साल का समय, अब उससे ज्यादा भी समय लग जाता है। और ट्रेनिंग और ज्वाइनिंग देने में तो ये मान के चलिए कि डेढ़ साल का वक्त बिल्कुल लग जाता है। दूसरी चीज, ये भर्ती कब तक आएगी, सबसे बड़ा सवाल यही है। तो देखिए, इस साल इस भर्ती के आने के चांस बहुत कम है। एक न्यूज़पेपर के माध्यम से मैंने पहले भी आप लोगों को ये चीज कंफर्म कर दिया है कि इस साल इस भर्ती के आने के चांस बहुत कम है। आप लोगों से क्या-क्या मांगा जा सकता है, तो देखिए सभी के सटीक जवाबों के साथ एक वीडियो लेकर मैं आप लोगों के साथ में हाजिर हूं। इसमें मैं आप लोगों को वो संभावित महीने भी बताकर चलूंगा कि जिसमें संभावना बन रही है कि ये भर्ती आएगी ही आएगी। वो इसलिए आएगी क्योंकि इस भर्ती का टारगेट दिसंबर 2023 कंप्लीट करने का रखा गया है और साल 2024 में इन बच्चों की रवानगी का जो प्रोसेस है वो भी रखा गया है कि ट्रेनिंग के लिए इन्हें भेज दिया जाएगा। एक साल में आपका रिटन एग्जाम, ठीक है ना, डीवी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और आपका पीएसटी, पीईटी एग्जाम और मेडिकल एग्जाम करा के आप लोगों को ज्वाइनिंग तक ले जाना होगा। ज्वाइनिंग देकर ट्रेनिंग आप लोगों की नेक्स्ट ईयर जो है वो 2024 में उसकी शुरुआत हो सकती है। तो देखिए, मैंने आप लोगों के लिए कुछ यहां पर एक डाटा तैयार किया है, UP POLICE constable और पीएससी की भर्ती। देखिए, इसमें संभावित है 26,000 के समथिंग में या इससे थोड़े से ज्यादा पद आएंगे सिविल पुलिस के, और पीएससी के लगभग 8400 के समथिंग में पद इसमें आएंगे। लगभग पदों की जो संख्या है उसका अनुमान लगाया जा रहा है कि 35,000 के आसपास पदों की संख्या हो सकती है। और मैं आप लोगों को बताऊं, एक पोस्ट, जो कांस्टेबल की जो पोस्ट होती है उसके लिए इक्कीस हजार सात सौ जो वेतन होता है प्लस डीए जुड़ता है इसमें, प्लस एचआर जुड़ता है, प्लस अदर जो अलाउंस है वो भी जुड़ते हैं, अलाउंस जो होते हैं वो जुड़ते हैं। तो इस प्रकार जो सैलरी इन हैंड मिलती है अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ के आसपास मिलती है। कितना? अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ के आसपास जो आपकी मंथली सैलरी है वो बनती है। ट्रेनिंग के दौरान भी आप लोगों को आपकी पूरी सैलरी दी जाती है। और आवेदन की जो संभावित तिथि है कि आवेदन कब, देखिए दिसंबर इसकी आवेदन की संभावित तिथि नहीं है। आवेदन की तिथि को इसलिए मैंने मोटे वाले अक्षरों में कर दिया है, जनवरी और फरवरी इसके आवेदन की तिथि है, ठीक है ना। इसमें जनवरी में शुरू हो जाओ या फिर फरवरी में शुरू हो जाओ, इन्हीं दो महीनों में ये जो भर्ती है शुरू हो जाएगी। इसके लिए जो योग्यता मांगी जाती है बारहवीं मांगी जाती है, यानी कि इंटरमीडिएट या फिर उसके बराबर कोई योग्यता, यानी दसवीं पास हो किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से। जो अदर स्टेट बच्चे हैं वो भी इसमें आवेदन डाल सकते हैं, कोई भी रुकावट वाली बात नहीं है। लेकिन अदर जो स्टेट डाले वो पांच परसेंट कोटे में या फिर जर्नल में फाइट करता हुआ नजर आता है जो अदर स्टेट का बच्चा है, चाहे वो किसी भी कैटेगरी का बच्चा क्यों ना हो, अदर स्टेट से जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, किसी भी कैटेगरी का। देखिए आयु की बात करें तो आयु इसमें 18 से 22 ली जाती है। आयु में छूट भी अब की बार मिल सकती है क्योंकि Ssc gd में मिल गया, और भी जो एक दो मतलब जो भर्तियां निकाली गई उसमें भी दो दो तीन तीन साल का जो रिलैक्सेशन है वो भी मिल गया है। तो आप लोगों को अनुमान है कि एक से दो साल का रिलैक्सेशन बिल्कुल मिल सकता है, ठीक है ना। पूरी शत प्रतिशत गारंटी नहीं है लेकिन अनुमान है मिल सकता है। ओबीसी एससी एसटी के लिए पांच साल की छूट दी जाती है, यानी कि अठारह से सत्ताईस ली जाती है। जर, जो मतलब जर्नल को छोड़ के ओबीसी एससी एसटी कैंडिडेट होते हैं उन्हें पाँच साल का रिजर्वेशन और आयु अठारह से सत्ताईस आयु ली जाती है, यानी पाँच साल का एज में रिलैक्सेशन मिलता है। महिलाओं की बात करें तो अठारह से पच्चीस जनरल ओबीसी एससी की जो महिला है उसके लिए जाती है, और एसटी की जो महिला होती है उसको पाँच साल की छूट मिलती है, यानी कि अठारह से तीस साल तक वो महिला आवेदन कर सकती है। जो एज की काउंटिंग है वो एक सात दो हज़ार तेईस को आधार मान के होगी, क्योंकि ये पहले से ही निर्धारित है कि जिस वर्ष भर्ती आती है उसी वर्ष जो जुलाई का महीना है वो इसमें आधार माना जाता है, चाहे भर्ती किसी भी वर्ष आओ, 2023, 2021, 2024, अगर 24 में आएगी तो एक सात दो हज़ार चौबीस से एज जो एज काउंट है वो की जाएगी। वहीं अगर शारीरिक योग्यता की बात करें तो ऊंचाई जो मांगी जाती है जनरल ओबीसी एससी से जो आ, मांगी जाती है ऊंचाई पुरुष कैंडिडेट से वो 160 सेंटीमीटर मांगी जाती है, और सीना जो मांगा जाता है बिना फुलाव के उन्यासी और फुलाव सहित चौरासी सेंटीमीटर मांगा जाता है। जनरल ओबीसी एससी के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर हाइट मांगी जाएगी, ठीक है, और वहीं एसटी कैंडिडेट कोई मेल है तो उससे 160 सेंटीमीटर हाइट मांगी जाती है और सीना सतहत्तर से बयासी सेंटीमीटर तक मांगा जाता है। वहीं अगर महिलाओं की बात करूं तो महिलाओं में होता क्या है, महिलाओं में जो ऊंचाई एक सौ बावन सेंटीमीटर मांगी जाती है जनरल ओबीसी एससी महिला के लिए, और एसटी से जो कोई महिला है तो वो एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर हाइट उससे मांगी जाएगी। और महिलाओं में चेस्ट की नो रिक्वायरमेंट 40 किलोग्राम वजन इनसे चाहिए होता है।
आरक्षण जो दिया जाता है वो किस किस को दिया जाता है? मार्क्स में आरक्षण मिलता है, ठीक है ना, ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस और वुमेन को, जो महिलाएं होती है उनको भी मिलता है। चयन प्रक्रिया जो होती है, सबसे पहले आवेदन, उसके बाद में लिखित परीक्षा, फिर डीवी, ठीक है ना, फिर पीएसटी, फिर पीईटी और इस प्रकार से मेडिकल करा के आपका आपको ज्वाइनिंग तक दे दिया जाता है। अगर मैं लिखित परीक्षा की बात करूं तो देखिए उसमें जनरल नॉलेज से आते हैं अड़तीस सवाल, सामान्य हिंदी से सैंतीस सवाल आते हैं, अंक गणित से बीस सवाल आते हैं, रीजनिंग से आते हैं कुल मिलाकर पचपन सवाल। प्रत्येक सवाल दो नंबर का होता है, तो इस प्रकार से एग्जाम आपका तीन सौ अंक का होता है और क्वेश्चनों की संख्या एक सौ पचास रहती है। एक सौ पचास जोड़ लीजिएगा। और परीक्षा ऑफलाइन मोड में होती है। नेगेटिव मार्किंग पॉइंट फाइव परसेंट, अगर मैं नंबरों की बात करूं तो पॉइंट फाइव की होती है, यानी कि एक बटे चार की नेगेटिव मार्किंग होती है। तो इस प्रकार दो नंबर का एक क्वेश्चन होता है, एक बटे चार निकालोगे तो पॉइंट फाइव की जो नेगेटिव मार्किंग है वो बैठेगी। अगर इसमें बात करें रेस की, जो दौड़ होती है पुरुष कैंडिडेट को 4.8 किलोमीटर की दौड़ 25 मिनट में कंप्लीट करनी होती है। वहीं अगर महिलाओं की बात करें तो 2.4 किलोमीटर की दौड़ 14 मिनट में कंप्लीट करनी होती है। देखिए आगे बात करें प्रमाण पत्र आप लोगों को क्या क्या चाहिए, दसवीं बारहवीं की मार्कशीट चाहिए, स्थायी निवास चाहिए, ओबीसी एससी एसटी प्रमाण पत्र चाहिए और ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र भी इसमें चाहिए होता है। नोट करके देखिए, इसी क्रमांक में हम आगे बढ़ रहे हैं। देखिए नोट में देखिए आप लोग नोट में यहाँ लिखा हुआ है जो बच्चे ओबीसी एससी एसटी में नहीं आते उनके जो परिवार की सालाना जो आय है वो आठ लाख से कम होनी चाहिए, यानी जो ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र बनता है जिनकी आयु आ, मतलब जो ईडब्ल्यूएस से देखिए आरक्षण केवल मार्क्स में मिलता है, एज में नहीं मिलता। तो आठ साल मतलब आठ लाख रुपए, सॉरी आठ लाख रुपए से कम उनकी इनकम हो और सौ वर्ग स्क्वायर मीटर से उनका जो मकान है वो कम में एरिया में बना हुआ हो, उनको ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र दिया जाता है। वहीं अगर मैं बात करूं इसमें नोट टू में देखिए क्या अन्य राज्यों के जो कैंडिडेट है वो भी आवेदन कर सकते हैं, तो बिल्कुल कर सकते हैं, खुली छूट है। नोट थ्री में देखिए अभ्यर्थी अपने स्थायी निवास ओबीसी एससी एसटी ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र पर पहले से ही आ, मतलब इसे बनवा लें ताकि आवेदन के समय उन्हें कोई किसी भी प्रकार की समस्या ना हो, कहीं ऐसा ना हो कि आवेदन से पहले का ईडब्ल्यूएस ओबीसी एससी एसटी प्रमाण पत्र आप, आपका मांगा जाए, और ये श्योर है कि पहले का ही मांगा जाता है। अगर बुक्स की बात करूं तो आप लोग बुक्स ले लीजिए, लूसेंट सामान्य ज्ञान, किरण सामान्य ज्ञान, ये जनरल नॉलेज की नॉलेज की बुक रख सकते हैं आप लोग अपने पास में, और जो आपके लिए उपयोगी लगे आपको यूपी पुलिस स्पेशल घटना चक्र भी ले सकते हैं। आगे देखिए सामान्य हिंदी से अरिहंत के ले लीजिए, लूसेंट के ले लीजिए, और एक बुक आती है आदित्य पब्लिकेशन की, वो भी ले सकते हैं। अंक गणित की बात करें तो आर एस अग्रवाल बहुत है, क्योंकि कांस्टेबल की पोस्ट है, आर एस अग्रवाल काम कर जाएगा। रीजनिंग की बहुत मतलब बुक की बात करूं तो राकेश यादव सर की ले लीजिए, अरिहंत की ले लीजिए, लूसेंट की ले लीजिए, और भी किरण की भी आती है रीजनिंग, और भी कई सारी बुक हैं, तो आप लोग कोई भी यूज कर सकते हैं जो आपको उचित लगे। वहीं अगर मैं इसमें समय सामकी की बात करूं तो देखिए घटना चक्र ले सकते हैं आप लोग, प्रतियोगिता दर्पण भी आप लोग इसमें ले सकते हैं। यानी करंट अफेयर्स कवर करने के लिए आप लोग एक प्रतियोगिता दर्पण आती है वो लिख सकते हैं, स्पीडी आती है करंट अफेयर्स के लिए आप लोग वे ले, वो भी लिख सकते हैं, जो आपको लगे कि हाँ हमारे लिए उचित है। तो मेरे हिसाब से आप लोग इन बुक्स के साथ में चले जाइए, जीके से लूसेंट के साथ में चले जाइए, और आ, ये जो एक्स्ट्रा बुक है ये भी रख सकते हैं। मैथ आर एस अग्रवाल के साथ चले जाइए, राकेश यादव सर की रीजनिंग ले लीजिए, या फिर आप लोग अरिहंत की ले लीजिए, लूसेंट की ले लीजिए, रीजनिंग किसी की भी ले लीजिए, अच्छा रीजनिंग है। हिंदी में आदित्य पब्लिकेशन की बुक के साथ चले जाइए और घटना चक्र के साथ चले जाइए। ये बुक्स आप लोगों को मतलब अच्छी रहेंगी, आप लोगों को इसमें जो नंबर है वो दिला सकते हैं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं आप लोगों को ज़रूरत पड़ेगी, आप लोग अपने डॉक्यूमेंट्स पहले ही बनवा कर रखें, क्योंकि अब ज़्यादा समय इसमें शेष रहा नहीं है और आपका जो आवेदन की प्रक्रिया वो जनवरी फरवरी में स्टार्ट हो जाएगी। चलिए इस वीडियो में इतना ही रखेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम। चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you, bye bye.